ये कहानी मैलिसा नाम की एक लड़की की उपर आधारित है जिसे घपा घप करने का इतना शौक होता है कि वो एक साथ पांच माच लड़कों के साथ घपा घप करती है इसके बाद मैलिसा अपनी प्यास बुजाने के लिए और क्या क्या करती है ये हम आज की इस explanation में देखने वाले हैं आज मैं जिस फिल्म को explain करने वाला हूँ उसका नाम है मैलिसा पी और ये फिल्म 2005 में release हुई थी मूवी की शुरुवात में हम 15 सल की मैलिसा को देखते हैं जो अपनी मौम और अपनी ग्रेंडमा के साथ रहती थी मैलिसा की उसकी मौम के साथ relation कुछ खास अच्छे नहीं थे इसलिए वो अपनी ग्रेंडमा के काफी करीब थी मैलिसा की ग्रेंडमा को स्मोक करने की आदत थी इसलिए उनकी तबेत अकसर खराब रहती थी एक सुबह मैलिसा अपने मौत के कोई में उंगली डाल रही होती है पर तभी वहाँ पर उसकी मौम आ जाती है और मैलिसा खुद को रोक लेती है इसके बाद मैलिसा अपनी फ्रेंड के साथ डैनियल के घर पर जाती है डैनियल मैलिसा का क्लासमेट होता है और आज उसके घर पर एक पाटी थी मैलिसा डैनियल को बच्पन से ही पसंद करती थी पर डैनियल ने उस पर कभी भी ध्यान नी दिया फिर जब मैलिसा स्विमिंग पूल के पास बैठी होती है तब ही वहापर डैनियल आता है और उसे पानी में गिरा देता है पर मैलिसा को स्विमिंग करना नहीं आता था और जब ये बात डैनियल को पता चलती है तो वो मैलिसा को पकड़ कर किनारे पर ले आता है इसके बाद मैलीसा को बोलता है कि आओ मैं तुम्हें कुछ दिखाता हूं पर ये सुनकर मैलीसा सोसती है कि ये साला पता नहीं क्या दिखाएगा पर डैनियल उसे अपना गार्डन दिखाता है फिर डैनियल मैलीसा को बोलता है कि मैं तुम्हें स्विम्मिंग करना सिखाऊंगा पर इसके पर यहां पर रोजा केले हाना होगा अब यह सुनकर मैलिसा भी खुश हो जाती है और वो डैनियल को हाँ बोल देती है इसके बाद वो दोनों बैटकर बाते करने लगते हैं और यहां मैलिसा डैनियल को बताती है कि उसने आस तक किसी भी लड़के के साथ घपागप नहीं किय है अब मैलिसा की बातों से डैनियल को पता चल जाता है कि वो उसे पसंद करती है और डैनियल भी इस बात का फायदा उठाता है वो मैलिसा को अपना छोड़ा चेतन चूसने के लिए बोलता है और मैलिसा भी उसे मना नहीं करती क्योंकि वो उसे पसंद करती थी अब यहां पर सीन शिफ्ट होता है और हम देखते है कि मैलिसा की छुटिया खत्म हो चुकी है और आज उसका स्कूल में पहला दिन है मैलिसा वाँ पर डैनियल का वेट कर रही होती है पर वो नहीं आता दरसल उस दिन के बाद से डैनियल कभी भी मैलिसा से मिला ही नहीं इसके बाद Buysi की दोस्त मांपर आती है और वो उसको बोलते है कि तुम डैनियल को भूल जाओ पर Buysi उसकी बाद नहीं मांती और वो अपनी डाइरी में लिखती है कि वो डैनियल को कभी भी माफ नहीं करेगी कुस दिनो बाद Buysi की फ्रेंड उसे बताती है कि डैनियल एक क्लब में है तो वो दोनो डैनियल को देखने उस क्लब में जाते हैं वहाँ मैलिसा डैनियल को देखती है और डैनियल भी उसे देख लेता है फिर डैनियल मैलिसा के पास आता है और उसे बोलता है कि तुम बहुत बढ़ी हो गई हो फिर डैनियल मैलीसा को ट्रिंक ओफर करता है और बोलता है कि मैं तुमसे अकेले में बात करना चाता हूँ मैलीसा भी उसे हाँ बोल देती है और फिर वो दोनों डैनियल के घर चले जाते है वहाँ डैनियल मैलिसा से पूछता है कि क्या वो उसके साथ घपा घप कर सकता है तो मैलिसा उसे हाँ बोल देती है फिर वो दोनों वहीं पर घपा घप करने लगते हैं और घपा घप करने के बाद मैलिसा डैनियल को बोलती है कि वो उससे प्यार करती है पर इस पर डैनियल उसे बोलता है कि तुम पागल हो क्या और वो उसको वही छोड़ कर वहाँ से चला जाता है अब इस इंसिडेंट के बाद से मैलिसा पुरी तरह बदल जाती है क्योंकि डैनियल ने उसे बहुत ज़दा हर्ट किया था इसलिए मैलिसा भी अब डिसाइट करती है कि वो भी लोगों के साथ ऐसा ही करेगी और किसी की भी फीलिंग्स के बारे में नहीं सोचेगी इसके बाद हम देखते हैं कि मैलिसा की ग्रेंड मा की तबेत अचानक खराब हो जाती है इसलिए मैलिसा की मौम उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट करा देती है पर ये मैलिसा को गलत लगता है क्योंकि उसे लग रहा था कि उसकी मौम उसकी ग्रेंड मा को उससे दूर करना चाती है और इस बात पर मैलिसा और उसकी मौम में बहस भी हो जाती है फिर अगले दिन जब मैलिसा स्कूल जाती है तो वो काफी उदास होती है जिस वज़े से सभी उसका मजाक उड़ाने लगते हैं पर वहाँ पर मारको नाम का एक लड़का होता है जो उसकी फीलिंग्स को समझ रहा होता है स्कूल के बाद मैलिसा अपनी फ्रेंड के साथ एक कैफे में जाती है उस कैफे में एक आदमी मैलिसा को देखने लगता है जिस पर मैलिसा अपनी फ्रेंड को बोलती है कि देखो मैं इस आदमी को कैसे अट्रैक्ट करती हूँ फिर जैसे ही वो आदमी मैलिसा के पास आकर बैठता है मैलिसा वाँ से उठकर चली जाती है इसके बाद जब मैलिसा अपने घर पहुंचती है तो वो देखती है कि उसकी ग्रेंड मा उसके घर आई है जिनको देखकर वो बहुत खुश होती है पर उसकी ग्रेंड में जब मैलीसा को देखती है तो वो समझ जाती है कि मैलीसा पूरी तरह बदल चुकी है और वो ये बात मैलीसा की मॉम को भी बताती है पर उसकी मॉम उनकी इस बात पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देती फिर कुछ दिनों बाद मैलिसा को डैनियल का कॉल आता है और वो उसे बोलता है कि वो उसे बहुत मिस कर रहा है अब ये सुनकर मैलिसा पिछला सब कुछ भूलकर डैनियल के पास चली जाती है क्योंकि उसे लग रहा था कि डैनियल अभी भी उसे प्यार करता है फिर वहाँ पर वो दोने एक दूसरे को किस करते है और इसके बाद डैनियल मैलिसा की आखों को बंद करने के लिए बोलता है फिर मैलिसा जैसे ही अपनी आखे बंद करती है तभी डैनियल वहाँ पर अपने दोस्त को बुलाता है और उसका दोस्त वहाँ आकर मैलिसा को किस करने लगता है पर जब मैलिसा ये देखती है तो वो गुस्सा होकर वहाँ से जाने लगती है पर तभी मैलिसा का मन बदल जाता और फिर वो डैनियल के दोस्त के पास आकर उसे किस करना शुरू कर देती है और फिर वो तीनों मिलकर एक साथ घापा घाप करते हैं फिर एगले दिन मैलीसा ये सारी बाते अपने दोस्त को बताती है जिसे सुनकर उसकी दोस उस पर गुसा करती है और उसे बोलते कि तुम्हें इन सबसे दूर रहना चाहिए पर हम मैलीसा को ये सब करना बहुत अच्छा लग रहा था और वो एक एडल साइट पर जाकर अपना अकाउंट भी खोलती है जहां पर वो अपनी ये सब बाते शेयर कर सकती थी फिर एक दिन स्कूल की दरफ से उन्हें एक साइंस म्यूजियम में ले जाया जाता है फिर हम मैलीसा को देखते हैं जो हाँ पर अकेली बैठी होती है पर थोड़ी देर बाद उसके पास एक आदमी आकर बैठता है जो उसी म्यूजियम में काम करता था फिर वो आदमी मैलीसा को अपने साथ घपा घप कनने के लिए पूशता है जिस पर मैलीसा मान जाती है और वो दोनों वहीं पर ही घपा घप कनना शुरू कर देते हैं मैलीसा ये सब प्राइवेट बाते अपनी एक डायरी में लिखती थी फिर एक दिन जब मैलीसा स्कूल जाती है तो वो देखते है कि उसकी प्राइवेट डायरी सभी लोग पढ़ रहे थे अब ये देखकर मैलीसा को बहुत ज़्यादा गुसा आता है और इसके लिए वो अप उसे माफी मांगने लगती है पर मैलीसा उसे इग्नोर कर देती है और वहाँ से चली जाती है वहीं एक लड़का जिसका नाम मारको होता है वो मैलीसा को देख रहा था दरसल मारको मैलीसा को बहुत पसंद करता था पर मैलीसा ने उसे आज तक भाव नी दिया था फिर मारको मैलिसा से बात करने के लिए उसके पास आता है पर तब ही मैलिसा को डैनियल के फ्रेंड का फोन आता है और वो उससे मिलने चली जाती है फिर जब मैलिसा डैनियल के फ्रेंड से मिलती है तो वो उसे एक बंकर मिले जाता है वो उसकी आंको पर पट्टी बान देता है और वो उ अभी स्टूडेंट उसे ही देखने लगते हैं और उसका मजाक उड़ाते हैं। पर मैलीसा सोच रही होती है कि उसने जो कुछ भी किया वो सही था और उसे उसका कोई पच्टावा नहीं है। फिर हम देखते हैं कि एक दिन मैलीसा की मौम उसके कमरे में जाती है और वो वहाँ पर मैलीसा की डायरी को पढ़ लेती है। फिर उसकी मौम मैलीसा को कॉल करती है पर मैलीसा उनका फोन नहीं उठाती। दरसल मैलीसा एक आदमी के घर पर घपा घप करने गई थी। फिर मैलिसा की मॉम इस बारे में मैलिसा की ग्रेंड मा को बताने जाती है पर वहाँ पहुँचकर उसे पता चलता है कि मैलिसा की ग्रेंड मा इस दुनिया से जा चुकी है और ये सुनते ही उन्हें बहुत ज़्यदा हर्ट होता है और वो वहीं रोने लगती है फिर जब मैलिसा वापस अपने घर आती है तो उसकी मॉम उससे उस डायरी के बारे में पूछने लगती है जिस पर मैलिसा बोलते हैं कि डायरी में जो कुछ भी लिखा है वो सब सच है अभी सुनकर उसकी मॉम को बहुत जबा हर्ट होता है और उन्हें इस बात का पच्तावा होने लगता है कि वो मैलिसा पर बिल्कुल भी ध्यान नी दे पाई इसके लिए उसकी मौ मेलिसा से माफी भी मांगती है पर हम मेलिसा को भी गिल्टी फील होने लगता है और तब से वो अपनी सारी गंदी हरकते बंद कर देती है फिर कुल दिनों बाद जब वो वापस स्कूल जाती है तो वो देखते हैं कि वहाँ पर डैनियल अपने दोस्त के साथ लड़ रहा है क्योंकि उसी की वज़े से मेलिसा ने एक साथ पांच लड़कों के साथ घपा घप किया था तब ही डैनियल भी मेलिसा को देख लेता है और वो उससे बात करने की कोशिश करता है पर मैलिसा उसे इग्नोर कर देती है और वहाँ से चली जाती है फिल्म के लास सीन में हम देखते हैं कि मैलिसा की लाइफ अब पूरी तरह चेंज हो चुकी है और वो अपनी मौम के साथ बहुत खुश है और इसी के साथ ये फिल्म यहीं खत्म हो जाती है